गोंदिया में corona काल के लंबे समय के बाद अनारक्षित टिकट लगभग सभी ट्रेनों के लिए बंद कर दी गई थी, जिससे यात्रियों को काफी असुविधा हो रही थी। वर्तमान में corona का प्रभाव लगभग खत्म सा हो चुका है। यात्रियों को हो रही असुविधा को देखते हुए दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे रेल सलाहकार समिति सदस्य इंजीनियर जसपाल सिंह चावला ने अनारक्षित टिकट शुरू करने की मांग कई बार रेल मंत्रालय एवं प्रशासन से की थी, जिसे रेल प्रशासन द्वारा स्वीकृत कर लिया गया। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा 1 जून 2022 को दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के अधीन आने वाले सभी ट्रेनों के लिए अनारक्षित टिकट देना शुरू कर दिया गया है। वह इस महीने के अंत तक दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे क्षेत्र से गुजरने वाली लगभग सभी ट्रेनों के लिए अनारक्षित टिकट मिलना शुरू हो जाएगा। चावला ने बताया कि उन्होंने अनारक्षित टिकट शुरू करने की मांग के साथ ही मासिक season ticket, circular ticket, journey break, senior citizen ticket आदि सभी सुविधाएं पूर्ववत की तरह शुरू करने की मांग भी निरंतर काफी समय से चल रही है। सलाहकार समिति सदस्य इंजीनियर जसपाल सिंह चावला ने कहा, रेल प्रशासन द्वारा की जा रही यात्रियों की सुविधा हित की अन्य सभी मांगों को जल्द स्वीकृत कर यात्रियों को राहत प्रदान करेगा। अनारक्षित टिकट यात्रियों के लिए पुनः पूर्ववत की तरह शुरू करने पर चावला ने माननीय रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव, महाप्रबंधक श्री आलोक कुमार, मंडल रेल प्रबंधक माननीय मनिंदर सिंह उप्पल, गोंदिया भंडारा सांसद माननीय श्री सुनील मेंढे व पूर्व विधायक माननीय श्री गोपालदास अग्रवाल का आभार व्यक्त किया। बीसी न्यूज के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।